तो आज हम basic से बात करेंगे Adobe Premiere Pro जैसे आप open करते हैं आपको सबसे पहले एक sequence एड़ करने होती है sequence कौन सी resolution में होती है एक आपके पास होती है 1280 by 720 दूसरी sequence आपके पास होती है 1920 by 1080 ठीक है तो ये दो sequence होती है mostly YouTube के लिए आप 1920 by 1080 को यूज करे होते हैं जैसे आप इसको एड़ करेंगे हाँ पर आपने ये जो आपके पास project window होगी right click करेंगे right click करने के बाद new item में जा के आपने sequence पर click कर देना है जैसे आप sequence पर click करेंगे तो आपके पास जो basic या starting में होगा आपने क्या करना है इसके बाद आपने 1080p पर click करने 1080i पर नहीं 1080p पर click करेंगे उसके बाद आपने 1080p 30 frame वाला select करके ok कर देना जैसे ok करेंगे तो आपके जो ये sequences set हो चुकिए इसी के उपर आप अपनी footage को edit कर सकते हैं या इसका जो scale है वो कम या ज्यादा करेंगे कर दो आपके अपनीज़ और प्राद पर कर दो ये अपनीज़